पश्चिम बंगाल से एक हैरान कर देने वाला वीडियो सामने आया है, जिसमें एक महिला और उसके पार्टनर को एक आदमी बीच सड़क पर भीड़ के बीच बुरी तरीके से पीट रहा है। इस वीडियो को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर सियासत तेज हो गई है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से लेकर लेफ्ट पार्टियां तक सभी राज्य की सत्ताधारी पार्टी और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हमलावर है। Mamata Banerjee पर सवाल इसलिए भी उठाए जा रहे हैं क्योंकि दावा किया गया है कि वीडियो में जो आदमी महिला को बुरी तरीके से पीटता नजर आ रहा है वो TMC से जुड़ा है। दरअसल मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि महिला और उस पुरुष के बीच अवैध संबंध थे, जिसके चलते TMC नेता पंचायत के फैसले के बाद तालिबानी क्रूरता दिखाकर कपल को पीट रहा था। कथित TMC नेता का नाम तजमुल उर्फ जेसीबी के तौर पर हुई है, जो कि राज्य के उत्तर दिनाजपुर के चोपड़ा में इस घटना को अंजाम दे रहा था। जानकारी के मुताबिक आरोपी TMC नेता जेसीबी ने स्थानीय तौर पर कुछ लोगों की पंचायत की थी और फिर उन्हें सजा देने का फैसला किया था। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज करते हुए आरोपी तजमुल को गिरफ्तार कर लिया। TMC विधायक हमीदुल रहमान का कहना है कि महिला की गतिविधियां असामाजिक थी, लेकिन विधायक ने आरोपी के TMC से संबंध होने की बात से इनकार किया है। दरअसल TMC विधायक हमीदुल रहमान का कहना है कि यह मामला गांव का है और इसका उनकी पार्टी TMC से कोई लेना देना ही नहीं, लेकिन अब उनके इस बयान पर भी विवाद खड़ा हो गया है। इसकी वजह यह है कि उन्होंने इस सजा को मुस्लिम राष्ट्र तक से जोड़ दिया था। विधायक का कहना है कि हम इस घटना की निंदा करते हैं, लेकिन महिला ने गलत किया था। उसने अपने पति और बच्चों को छोड़ दिया था और अवैध संबंध बना लिए थे। मुस्लिम राष्ट्र के मुताबिक कुछ कोड हैं और न्याय उसके मुताबिक ही होता है। विधायक ने कहा कि हम ये मानते हैं कि जो कुछ हुआ वो कुछ ज्यादा ही था। अब इस मामले में कानूनी एक्शन लिया जाएगा। मुस्लिम राष्ट्र का जिक्र करने को लेकर बीजेपी भड़क गई और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुकांत मजुमदार ने कहा कि क्या TMC ये कहना चाह रही है कि पश्चिम बंगाल में शरियाई कानून लागू होगा।